नमस्कार, जय हिंद। देखिए, हम लोग पढ़ रहे हैं Poetic Devices और Poetic Devices में जो आपका अगला टॉपिक है वो है सिलेबल। सिलेबल में आपको जो पढ़ना है वो Stressed and Unstressed Syllable, दो टाइप ऑफ सिलेबल होते हैं, यही आपको पढ़ना है। बट स्ट्रेस और Unstressed Syllable समझने से पहले, जानने से पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि भाई ये सिलेबल होता क्या है, व्हाट इज़ दिस सिलेबल। ठीक है, तो सिलेबल क्या है सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं। देयर आफ्टर हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि Stressed and Unstressed Syllable क्या होते हैं। तो सबसे पहले हमारे सामने जो है वो है सिलेबल। देखिए सिलेबल क्या है, syllable is the smallest unit of spoken language. जो स्पोकन लैंग्वेज होती है उसका जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है उसको सिलेबल कहते हैं। सिलेबल से मिलकर के वर्ड बनते हैं, यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि every word consist at least one syllable. किसी भी वर्ड में कम से कम एक सिलेबल होगा और हर एक सिलेबल में कम से कम एक वॉवेल होगा। यानी कि एक जो सिलेबल होगा वो निश्चित रूप से कम से कम एक वॉवेल और एक या एक से अधिक कॉन्सोनेंट से मिलकर के बना हो सकता है। ठीक है, कॉन्सोनेंट का होना ज़रूरी नहीं है, बट वॉवेल का होना ज़रूरी है। बिना वॉवेल के कोई भी सिलेबल नहीं बन सकता है। एक अकेला वॉवेल भी एक सिलेबल हो सकता है। एक वॉवेल के साथ एक से अधिक कॉन्सोनेंट या एक कॉन्सोनेंट, एक से अधिक कॉन्सोनेंट मिल करके आपका सिलेबल बनाते हैं। यानी कि आप देखिए इसके आधार पर सिलेबल्स डिफरेंट टाइप के हो जाते हैं। जैसे केवल वॉवेल है तो वी, ठीक है, अगर वॉवेल के पहले कॉन्सोनेंट है और फिर वॉवेल है तो सी वी, ठीक है। फिर आपका अगर ऐसा हो सकता है वी सी वॉवेल कॉन्सोनेंट हो सकता है, ये आपका सी वी सी हो सकता है, ये आपका वी सी सी हो सकता है, ये आपका सी वी सी हो सकता, सी वी सी सी हो सकता है। ये कई जो है फॉर्मेट में आपके सिलेबल्स हो सकते हैं, यानी कि कम से कम एक वॉवेल होगा, उसके साथ एक कॉन्सोनेंट या एक से अधिक कॉन्सोनेंट हो सकते हैं। ठीक है, तो ये तो सिलेबल होता है जो कि आपके वर्ड्स को बनाता है। फॉर एग्जाम्पल हम सबसे छोटा स्मॉल सा एक वर्ड लें, आई। ठीक है, एक वर्ड है आई, आई जो कि एक क्या है, प्रोनाउन है, जिसको आप लोग क्या कहते हैं, आई मीन्स मैं। तो I is only one syllable in the format of V, one केवल एक वॉवेल मिलकर के बना रहा है क्या, आई। ठीक है, एक सिलेबल बना रहा है। ठीक है, आपका एक आर्टिकल है अ, ये भी केवल एक वॉवेल बना रहा है। ठीक है।
आप एम, ठीक है ना, एक वॉवेल एक कॉन्सोनेंट। आप गर्ल, ठीक ना, गर्ल, ठीक, सी वी सी, ठीक है, कॉन्सोनेंट वॉवेल कॉन्सोनेंट गर्ल, ठीक, क्लियर है। तो इसी तरीके से जैसे एक वर्ड आया ब्यूटीफुल, ठीक है, तीन सिलेबल है इसमें, कितने हैं, तीन सिलेबल है। कैसे, ब्यू, आपको इस बात से मैटर नहीं करता कितने लेटर्स यूज हो रहे हैं एक सिलेबल में, नहीं, प्रोनाउंसिएशन क्या हो रहा है। ब्यू, दूसरा बना क्या टी, तीसरा बना फुल, ठीक है, ब्यूटीफुल, तीन सिलेबल बने। क्लियर है। अब आपको एक चीज जरा देखना, एक, एक और वर्ड लिखते हैं एग्जामिनेशन, ठीक है, एग्जामिनेशन में जरा देखें, एग्जै, ठीक है, एक सिलेबल, दूसरा मी, तीसरा ने, चौथा शन, ठीक है, चार सिलेबल आपके मिलकर के एक वर्ड बना रहे हैं, ठीक, इसको कहेंगे एग्जामिनेशन। आप देखें प्रोनाउंसिएशन में कहीं पर आपका एम्फेसिस ज़्यादा होगा, कहीं पर कम होगा। कैसे, एग्जामिनेशन, जैसे आपका यहाँ पर एम्फेसिस सबसे ज़्यादा, एग्जै एग्जै, दूसरा यहाँ पर भी ज़्यादा है, एग्जामिनेशन। आप मी की अपेक्षा ए और ने, इन पर आपका जो एम्फेसिस है ज़्यादा है, पिच जो है वो हाई है। आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि डिफरेंशिएट करने के लिए आप अपना वॉल्यूम कम ज़्यादा करके सिलेबल्स को डिफरेंशिएट नहीं कर करेंगे, ठीक है। आपको डिफरेंशिएट करना पिच से आपको डिफरेंशिएट, ठीक है, जो स्ट्रेस सिलेबल होगा उसकी पिच हाई होगी, जो Unstressed Syllable है उसकी जो पिच होगी वो थोड़ा सा अपेक्षाकृत लो होगी। क्लियर, एग्जामिनेशन, क्लियर, दो Stressed हैं, दो Unstressed, क्लियर। तो ये सिलेबल्स हैं और इन्हीं से बन करके बनता है Stressed और Unstressed Syllable. इनको लाइन में आप कैसे काउंट करेंगे, जब हमने Blank Verse आप सॉरी जब हमने आपको Heroic Couplet बताया था वहाँ पर हमने एक एक सिलेबल आपको काउंट करके बताए थे। तो ये होते हैं Stressed और Unstressed Syllable, जिनसे मिलकर के आपके वर्ड्स बनते हैं और पोएट्री लाइन बनती है। इन्हीं के जरिए आपको मीटर काउंट करना होता है और इसी से Rhythm भी क्रिएट होता है। कुल मिलाकर के this syllable is actually the root thing for पोइटिक लाइंस और पोइट्री। तो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट डिवाइस है, पोइटिक डिवाइस है जिससे पोइट्री क्रिएट होती है। सिंपल से शब्दों में बहुत ईजिली हम लोगों ने समझने की कोशिश की है। That is syllable. Syllable क्या है? वर्ड्स का एक टाइप है, सॉरी <clears throat> words का ऐसा पार्ट है जिसमें कम से कम एक वॉवेल साउंड होना ज़रूरी है और एक वॉवेल साउंड के साथ एक या एक से अधिक कॉन्सोनेंट हो सकते हैं, लेकिन वॉवेल साउंड एक होगा। क्लियर? और दो तरीके के हो सकते हैं, एक जिनकी पिच अपेक्षाकृत हाई होती है यानी कि एम्फेसिस ज़्यादा होता है, दूसरे वो जिनकी पिच अपेक्षाकृत लो होती है यानी कि उन पर एम्फेसिस कम होता है। हम लोग वॉल्यूम को घटा बढ़ा करके इनकी पिच को डिसाइड नहीं कर सकते, Stressed और Unstressed Syllable को डिसाइड नहीं कर सकते। हम लोग उसके लिए पिच पर ध्यान देना होगा, एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन पर ध्यान देना होगा। जो एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन होता है उसके ज़रिए, या फिर आप डिक्शनरीज में उनका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन होता है उसके ज़रिए ये बात पता लगा सकते हैं कि कहाँ पर स्ट्रेस है, कहाँ पर नहीं है। बस थोड़ी सी बात, बहुत छोटा सा टॉपिक है तो हम लोगों ने शॉर्ट में समझ लिया। इतना ही आपके काम का है। रेस्ट थिंग आप आगे की कक्षाओं में अलग से पढ़ें। तो बस इतनी सी बात, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अगला जो टॉपिक होगा वो होगा आपका फिगर ऑफ स्पीच, जो कि थोड़ा सा अपेक्षाकृत लंबा होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग समझेंगे फिगर ऑफ स्पीच। और तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।